Vaidya's kitchen show में आप सबका स्वागत है। आज हम झारखंड का प्रसिद्ध व्यंजन माड साग की recipe आपके साथ शेयर करेंगे। यह झारखंड में बहुत चाव के साथ खाया जाता है। झारखंड के लोग हर तरह के साग से माड साग तैयार करते हैं। माड साग खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है और साथ में यह काफ़ी हेल्दी भी है। माड साग बनाने के लिए हमें माड़ चाहिए, तो इसके लिए हम पतीला में पानी उबलने के लिए रख देंगे और चावल को अच्छे से धो के हम साफ़ कर लिए हैं। अब पानी में उबाल आ चुका है तो हम चावल डाल देंगे। मेरी recipe आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और ऐसे ही रेसिपीज़ देखने के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े रहें। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका तहे दिल से धन्यवाद। माड साग की recipe हम अपने जीजा जी के स्पेशल डिमांड पर शेयर कर रहे हैं। चावल अब पक चुका है तो इस तरह से हम माड़ निकाल लेंगे और इसी माड़ से हम माड साग बनाएंगे। झारखंड में इस तरह से माड साग तैयार किया जाता है और पहाड़ों में भी लोग इस तरह से साग तैयार करते हैं और चावल के साथ खाना पसंद करते हैं। बस recipe में थोड़ा अंतर है। झारखंड का खाना और पहाड़ों का खाना सेम ही है, सिर्फ नाम अलग है और बनाने का तरीका अलग है। अब हम कढ़ाई में सरसों तेल गरम करेंगे। एक पुट लहसुन कटा हुआ हम डालेंगे। सूखी लाल मिर्च दो से तीन डालेंगे। इसे हम अच्छे से फ्राई करेंगे। अब इसमें हम कटा हुआ चार से पाँच टमाटर डालेंगे। इसमें हम हींग डाल देंगे दो पिंच। टमाटर को हम अच्छे से फ्राई करेंगे। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। एक चौथाई चम्मच हम हल्दी डालेंगे। आज हम सूखे हुए चने के साग से माड साग तैयार करेंगे। आप पालक साग, सरसों साग, बथुआ साग, कोई भी साग सुखाकर स्टोर कर सकते हैं और जब मन करे आप माड साग तैयार कर सकते हैं। एक बार इस recipe को आप अपने किचन में ज़रूर ट्राई करें और ये recipe आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। टमाटर को हम अच्छे से मैश कर लेंगे और इसे अच्छे से हम पका लेंगे।
और टमाटर अच्छे से पक चुका है। इसमें अब हम साग डालेंगे। यह चने का सूखा हुआ साग है। चने के साग को अच्छे से धो के साफ़ करके इसे धूप में हम सुखा लिए हैं और हाथों से इसे हम क्रश कर लिए हैं। अब इसे हम टमाटर के पेस्ट में डालेंगे और अच्छे से हम मिक्स करेंगे। इस तरह से आप पालक साग, बथुआ साग, सरसों साग, कोई सा भी साग सुखाकर रख सकते हैं। अब जो माड़ हम निकाल के रखे थे उस माड़ को इस साग में डालेंगे और कितनी ग्रेवी आपको गाढ़ी रखनी है उस अनुसार से आप माड़ ऐड कर सकते हैं। इस तरह से हम माड़ डालते जाएंगे और चम्मच से इसे हम चलाते रहेंगे। आप सहजन की पत्ती को भी सुखाकर स्टोर कर सकते हैं, उससे भी maad sag तैयार कर सकते हैं। उसका भी maad sag काफ़ी टेस्टी लगता है। अब इसे हम उबाल आने तक पकाएंगे। उम्मीद है Jharkhand ki Famous recipe आपको ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी तरह हम Jharkhand ki Famous recipe आपके साथ शेयर करेंगे। रेसिपीज़ देखने के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े रहें। हरे साग से भी maad sag तैयार किया जाता है, उसकी रेसिपी भी हम आगे वीडियो में शेयर करेंगे। तो वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े रहें। साग में उबाल आ चुका है और साग अच्छे से पक चुका है। तो हम अब गैस बंद कर देंगे और इस साग में हम तड़का लगाएंगे। तो तड़का के लिए हम सात आठ कली लहसुन को साफ करके कट कर लिए हैं। अब हम सरसों तेल लेंगे और कटी हुई लहसुन डाल देंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे। लहसुन ब्राउन हो चुका है तो गैस हम बंद कर देंगे और इसमें हम काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और साग में हम तड़का लगा देंगे और टेस्टी maad sag बनकर तैयार है। तो चलिए इसे अब हम बाउल में निकाल लेते हैं। maad sag चावल के साथ खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। इसे आप सूप की तरह पी भी सकते हैं या काफ़ी हेल्दी होता है और इसे आप अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। अब इसे हम बाउल में सर्व करेंगे और देखिए कितना टेस्टी maad sag बनकर तैयार हुआ है।
आपको हम दोनों साग दिखाते हैं। तो बाउल में सूखे चने का साग से माड साग तैयार है और एक तरफ हरे भरे चने का साग है। तो अब हम खाने की थाली लगाते हैं। तो माड साग और चावल आप गर्मा गर्म इंजॉय कीजिए। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।